गोंडी टोला में सारस को देखने पहुंचे जिलाधिकारी कुंभेजकर। सिहोरा क्षेत्र के सुकळी के गोंडिटोला में खेतों में दिखे चार सारस।
सारस पक्षी विलुप्त जाति में है, जहां ये रहते हैं वहां जंगली सुअर भी नहीं आते, जिनके पंखों की चौड़ाई छह फीट होती है। गोंदिया, भंडारा और बालाघाट में ज्यादातर इसे पाया जाता है। ये सारस पक्षी छोटे विमान की तरह उड़ान भरते हैं, जिसकी उड़ान तकरीबन 30 किलोमीटर तक रहती है, जिसे देखने आज भंडारा जिले के जिलाधिकारी योगेश कुंभेजकर गोंडी टोला स्थित खेत में पहुंचे और जायजा लिया। उनके साथ सारस मित्र डबाले, युवराज बघेले, चिंचखेड़े थे और वन विभाग के अधिकारी डीएफओ राहुल गवई, आरएफओ राहंगडले, बीट रक्षक कौड़कर, ग्रामीण युवा प्रागतिक मंडल के अविल बोरकर, खंड विकास अधिकारी नंदा गवली, किशोर राहंगडले, राजू ढबाले, जिला परिषद सदस्य मौजूद थे। ये सारस यहाँ से वाहिनी के खेतों में भी भ्रमण करते हैं। कुछ दिन पहले इनको बिनाकी के तालाब में तीन सारस को देखा गया था। अब ये सारस वही हैं या दूसरे, लेकिन अब यहाँ चार सारस देखे जा रहे हैं, जिनकी तस्वीर अलग अलग कैमरे में कैद की गई है। जानकारों ने बताया है कि सारस वही है, दूसरे आए हैं, ये पहचान पाना मुश्किल है। इनके पास जा भी नहीं सकते, इसलिए इनको 500 से 700 मीटर की दूरी से देखा जाता है। विलुप्त हो रहे सारस बहुत कम बचे हैं, जो कभी-कभी ही दिखते हैं। तुमसर से जितेंद्र पटले की रिपोर्ट।